मुझे साउंड सिस्टम से काफ़ी डिसअपॉइंटेड था मैं, जो ओरिजिनल Speakers आते हैं। बहुत अच्छा साउंड है, बहुत नोटिसेबल डिफरेंस है, बेस बहुत बढ़ गया है। I would recommend कि जिसके पास भी जो डिफ़ॉल्ट Speakers हैं गाड़ी में वो चेंज करें और Boss के लगाएं, स्पेशली सागर भाई से। He has been very very helpful.
अरे thank you sir, thank you for your support sir.
Her customer मेरे को कहता है सर मेरे को अपनी गाड़ी के अंदर बजट के अंदर अच्छे Speaker लगाने हैं, या वो Creta का बेस मॉडल का कस्टमर हो या i20 का कस्टमर। अगर आप मेरी वीडियो पे देख देख के मेरे पे विश्वास कर चुके हो तो मेरे कहने पे आप अपने मॉडल को कस्टमाइज करवाते समय Boss के Speaker इसकी आउटपुट आपको अच्छी नहीं लगे तो कमेंट सेशन में ना आपको जो लिखना है वो लिख लीजिएगा।
अगर बजट
मेरा Boss का Speaker और ये रहा आपका ऑर्डिनरी Speaker.
ये मेरे लिए
गाड़ी आप कोई सी भी प्लान कीजिए, अगर आप Creta ले रहे हैं, Nios ले रहे हैं या i20 ले रहे हैं, गाड़ी टॉप मॉडल लीजिए या टॉप से नीचे वाली लीजिए या लोअर सेगमेंट की गाड़ी लीजिए, हर कस्टमर मेरे को कहता है सर मेरे को अपनी गाड़ी के अंदर बजट के अंदर अच्छे Speaker लगाने हैं, या वो Creta का बेस मॉडल का कस्टमर हो या i20 का कस्टमर हो। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ऐसे Speaker Creta के बेस मॉडल के अंदर या i20 के बेस मॉडल के अंदर लगा सकते हैं जिससे आपका साउंड एक्सपीरियंस बहुत अच्छा सुनने को मिलेगा। मैं आपसे बात कर रहा हूं Hyundai के Boss के Speaker की। हाल फिलहाल में मैंने आपको Creta के Boss के Speaker के बारे में बताया था जिसकी कॉस्टिंग लगभग लगभग 17 से 18 हजार रुपए की थी। आज मैं आपको बताता हूँ i20 के Boss के Speaker. आप चाहे ना दोस्तों i20 के Boss के Speaker को Creta में भी लगा सकते हैं, Nios में भी लगा सकते हैं। अगर आप बजट के अंदर एक अच्छा काम करने का प्लान कर रहे हो, एक अच्छा साउंड एक्सपीरियंस देखना चाहते हो, तो अगर आप मेरी वीडियो पे देख देख के मेरे पे विश्वास कर चुके हो तो मेरे कहने पे आप अपने मॉडल को कस्टमाइज करवाते समय Boss के Speaker बजट में आप i20 के भी देख सकते हो। Creta के Speaker 19 से 20 हजार रुपए के हैं, बट मेरा बजट इतना नहीं है, मुझे कम बजट के अंदर काम करना है, तो आप 3000 रुपए का i20 का सिंगल Speaker भी मल्टीप्लाई बाय 4 करके 12,000 रुपए के Speaker भी आप अपनी गाड़ी में लगा सकते हैं। मेरे पास जो i20 आई है कस्टमर की गाड़ी में, ये भी यूट्यूब से आए हैं मेरे पास कस्टमर, इनको अपनी गाड़ी के अंदर नॉर्मल Speaker, आप देख रहे हैं ये नॉर्मल Speaker है, ये नॉर्मल Speaker हटा के Boss के Speaker लगाने का प्लान था। मैं इस वीडियो के अंदर आपको पूरा कस्टमर का आपको लाइव एक्सपीरियंस दिखाऊंगा। अगर आप गाड़ी कहीं से भी लें तो मैंने पार्ट नंबर दिखा दिया है, Boss के इस Speaker को अपनी गाड़ी में मेरे कहने पे इंस्टॉल करवा लीजिएगा। अगर इसकी आउटपुट आपको अच्छी नहीं लगे तो कमेंट सेशन में ना आपको जो लिखना है वो लिख लीजिएगा मेरे लिए। मैंने वीडियो के अंदर नंबर इसलिए नहीं डाला ताकि आप मेरे पास ना आके आप जिस स्टेट में हो ना उस स्टेट में भी ये Speaker लगवा ले। अब मैं आपको दिखाता हूँ Speaker की क्वालिटी। ये देखिए भाई, अपने आप में एकदम जानदार पैकिंग दे रखी है Hyundai ने। अगर ये छत से भी गिर जाएगा ना तो Speaker टूटेगा नहीं आपका। ये देखिए, ये रहा Boss का Speaker और ये रहा आपका ऑर्डिनरी Speaker. मुझे ये Speaker हटा के मुझे इस Speaker को इंस्टॉल करना है जिसका पार्ट नंबर आपके सामने ये है, मेड इन मेक्सिको आपको Speaker में दिखेगा। पार्ट नंबर आपको मैंने दिखा दिया है। अगर मैं आपसे इसकी प्राइसिंग की बात बताता हूँ तो 3104 का आपको Boss का Speaker मिलता है। और अगर मैं आपको नॉर्मल Speaker दिखाता हूँ, अगर दोनों क्लैरिटी को कंपेयर करता हूँ, ये आपका i20 का नॉर्मल Speaker है ये देख सकते हैं, ये नॉर्मल Speaker है, ये आपका Boss का Speaker है। अगर मैं आपको पीछे कॉइल्स का भी फर्क दिखाऊं तो आप ये कॉइल्स में भी फर्क आप देख सकते हैं। और अगर मैं आपसे इसके वेट की भी बात बताता हूं तो दोस्तों वेट में भी बहुत ज़्यादा फर्क है, लगभग लगभग डबल का फर्क है। आप बहुत सी ज़्यादा करोल बाग की वीडियो में देखेंगे आपको Boss का Speaker Creta के अंदर भी जो बताएंगे वो 3000 का बताएंगे, तो समझ जाना जो 3000 का Speaker आपको Creta में भी दे रहे हैं वो i20 का दे रहे हैं। इसका साउंड एक्सपीरियंस अपने आप में मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। जो कस्टमर कहते हैं ना कि मुझे बजट के अंदर अपनी गाड़ी में विदाउट वायरिंग कटिंग Speaker अच्छे लगाने हैं, किसी वायरिंग को टेम्पर ना हो, तो आप Boss के Speaker को भी ईजिली लगा सकते हैं। इसकी फिटिंग में देखेंगे ना, यहाँ पे आपको कपलर दिखेगा, आपकी गाड़ी का कपलर इसमें सीधा सीधा इंस्टॉल हो जाएगा। ये देखिए, इसके अंदर भी आपको कपलर का जॉइंट सेम दिखेगा, दोनों के अंदर सेम Speaker के कपलर का जॉइंट है। आपने सिर्फ प्लग एंड प्ले करके लगाना है। कोशिश कीजिएगा जब भी आप इसको इंस्टॉल करवाएं तो रिपीट से इंस्टॉल करवाएं, यहाँ पे रिपीट लगवाइए। रिपीट से स्टीरियो के साउंड क्लैरिटी में बहुत ज्यादा फर्क आ जाता है, क्योंकि रिपीट लगाने से स्टीरियो के अंदर फ्रिक्शन हिलने की नहीं आती। मगर जब भी आप अपनी गाड़ी के अंदर Boss के Speaker को इंस्टॉल करवाएं तो कोशिश कीजिएगा डैम्पिंग को भी जरूर लगवाइए, डैम्पिंग से आपके साउंड एक्सपीरियंस में भी बहुत अच्छा फर्क मिलता है। सबसे पहले मैंने आपको Boss के Speaker का प्राइसिंग बता दिया, 3100 रुपीज का प्राइसिंग है। पार्ट नंबर भी मैंने आपको दिखा दिए हैं। अब मैं आपको इसके इंस्टॉलेशन का प्रोसेस दिखाता हूँ। इंस्टॉलेशन के लिए कोशिश कीजिएगा सबसे पहले डैम्पिंग को ही प्रेफर कीजिएगा, जैसे मैंने आपको डैम्पिंग बताई, आप ये देख सकते हैं, डैम्पिंग को प्रेफर कीजिएगा।
आइए मेरे साथ।
डैम्पिंग करने के बाद ही आप इन Speaker को लगाइए। जब भी आप Boss के Speaker को i20 के अंदर इंस्टॉल करेंगे तो सबसे पहले आपको इस कपलर को हल्का सा आगे से पिनअप से आपको काटना पड़ेगा, तभी आपका कपलर इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल होने के बाद 2 नट्स लगाने के बाद आप फिटिंग देख सकते हैं, पूरी Speaker की फिटिंग कैसी है। आपको किसी भी और वायरिंग को काटना ही नहीं है इंस्टॉल कराते समय। डैम्पिंग प्रॉपर करने के बाद आपने सिर्फ Speaker को इंस्टॉल करना है इसके अंदर, और इसके बाद दरवाजे को एज it is आपने बंद करना है। इससे ज्यादा कुछ गठित करने की जरूरत नहीं है गाड़ी के अंदर। आप इसी के साथ हमने 4 डोर्स के अंदर 6 इंचेस के Speaker लगा दिए हैं। सबसे पहले मैं आपको फ्रंट का डोर मैंने आपको दिखाया, जिसमें मैंने यहाँ डैम्पिंग की, यहाँ Speaker लगाया और Hyundai genuine coupler को मैंने इसमें आपका स्टक करके आपका फ्रंट का Speaker लगाया। इसी के अलावा अगर आपको मैं रियर का दिखाता हूँ, रियर में भी हमने 6 इंचेस के Speaker लगाए हैं। वैसे बाय डिफॉल्ट जो Speaker आते हैं दोस्तों 5 इंचेस के आते हैं, मगर हमने कस्टमर की गाड़ी में 6 इंच के Speakers को लगाए हैं ताकि साउंड के एक्सपीरियंस को और ज्यादा इंक्रीज कर सके। इस लगाने की और फिटिंग का प्रोसेस पूरा सेम था, जैसे आगे लगाया है वैसे हमने पीछे लगाया है, साथ में आपके कपलर को यहाँ पे स्टक कर दिया है। इसी के अलावा अगर मैं आपको इधर के डोर्स पे दिखाऊंगा, आपको इस साइड के डोर्स के अंदर भी फिटिंग का प्रोसेस पूरा सेम है, आप देख सकते हैं, और इसमें भी आप देख सकते हैं फिटिंग का प्रोसेस। लास्ट में मैं आपको इसका साउंड का एक्सपीरियंस बताता हूँ आफ्टर पूरी कंप्लीट वीडियो इंस्टॉलेशन के बाद। आपको मैं दोनों Speaker का कंपैरिजन करके दिखाता हूँ। एक तरफ मैंने यहाँ पे लगाए हैं Boss के Speaker, आप देख सकते हैं। अगर मैं आपसे दूसरे डोर की बात करता हूँ, आइए आप पास आइए, आप देखेंगे यहाँ पे जो Speaker लगाया है ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल Speaker है, ये आपके Boss के Speaker है। अब मैं आपको दोनों के आउटपुट का फर्क दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे हैवी बेस वाले सॉन्ग को रन किया, अब मैं आपको दिखाता हूँ उस तरफ का Speaker का साउंड। मैंने सॉन्ग को फिर से प्ले किया, आप नोटिस करना ये वाला Speaker फटने लग गया है हैवी बास के अंदर, वो वाला Speaker नहीं फटेगा। अब आप दोबारा से साउंड देखिएगा, आप देख सकते हैं मैंने आपको दोनों Speaker का कंपेयर बताया। अगर जब मैं हैवी बास का सॉन्ग चलाया मैंने तो ये वाला Speaker इजीली इसको सपोर्ट कर रहा है, मगर हैवी बास का सपोर्ट अगर मैं नॉर्मल Speakers पे चला रहा हूँ तो वो फटने चालू हो गए हैं। ये मैंने आपको फ्रंट का कंपैरिजन बताया Speaker लगाने का। बाकी एज पर कस्टमर का जो फीडबैक है मैं आपको शेयर करूंगा, उस फीडबैक के ऊपर आप सबसे ज्यादा ध्यान दीजिएगा अगर आपने अपनी गाड़ी के अंदर Boss के Speaker लगाने का प्लान कर रहे हैं तो। फाइनली हमने कस्टमर की गाड़ी से ये ऑर्डिनरी Speakers निकाल दिए हैं जो बाय डिफॉल्ट i20 sports और मैग्ना मॉडल के अंदर आते हैं। हमने कस्टमर की गाड़ी में Boss के Speaker लगाए हैं। मैंने तो अपनी तरफ से आपको अच्छे फीडबैक बताया कि मेरे को साउंड एक्सपीरियंस अच्छा लगा। मैं आपको कस्टमर से फीडबैक देके बताता हूँ, आप पूछ सकते हैं कस्टमर से कैसा फीडबैक लगा। सर बताएंगे अपना फीडबैक एक बार आप।
बहुत अच्छा साउंड है, बहुत नोटिसेबल डिफरेंस है, बेस बहुत बढ़ गया है। I would recommend कि जिसके पास भी जो डिफ़ॉल्ट Speakers हैं गाड़ी में वो चेंज करें और Boss के लगाएं, स्पेशली सागर भाई से। He has been very very helpful.
अरे thank you sir, thank you for your support sir.
मुझे साउंड सिस्टम से काफ़ी डिसअपॉइंटेड था मैं, जो ओरिजिनल Speakers आते हैं, लेकिन अभी बहुत बहुत बढ़िया है। तो I think वो फील गुड फैक्टर आएगा अब कार में बैठने से।
ठीक है, thank you sir, thank you for your support sir, thank you दोस्तों।
Thank you, thank you so much.
इसी के साथ मैंने आपको बताया कैसा फीडबैक था। अगर आप ऑर्डिनरी Speaker हटा के आप Boss के Speaker को प्रेफर करना चाहते हैं, भले वो i20 हो या Verna हो या Creta हो, आप Boss के Speaker को भी इजीली प्रेफर कर सकते हैं। महंगे Speaker ना लगवा के Creta के आप i20 के नॉर्मल Speaker भी प्रेफर करना चाहें तो आप इसको भी अपनी गाड़ी में इजीली इंस्टॉल करवा सकते हैं। Thank you.